omshanti. आप सबको स्वागत है। आज हम 9 अक्टूबर के आशीर्वाद में पहुँचे हैं। सबको संतुष्ट करते हुए आगे बढ़ना कहना आसान है, करना और भी आसान हो सकता है अगर हम परमात्मा की इस बात को मान लें। इस वरदान में परमात्मा हमें सिखाते हैं कि अनासक्त बन, लौकिक को संतुष्ट करते भी ईश्वरीय कमाई जमा करने वाले राज़युक्त भवा। अनासक्त मतलब कि किसी चीज़ से भी अटैचमेंट ना होते हुए, कुछ इच्छाओं से भी अटैचमेंट ना होते हुए कि मैंने इतना किया तो मुझे इतना रिटर्न में मिलना चाहिए इनके द्वारा, या मैंने इतने सालों से सेवा करी तो मुझे मिला क्या वापस, कुछ नहीं मिला मुझे। तो परमात्मा कहते हैं कई बच्चे लौकिक कार्य, लौकिक प्रवृत्ति मतलब कि फैमिली लाइफ, लौकिक संबंध संपर्क निभाते हुए अपनी विशाल बुद्धि से सबको संतुष्ट भी करते और ईश्वरीय कमाई का राज जानते हुए विशेष हिस्सा भी निकाल लेते, मतलब कि तन मन धन से वो सेवा भी कर लेते और लौकिक में सबको संतुष्ट करते हुए लौकिक का भी कल्याण कर लेते कि लौकिक परिवार का भी तन मन धन परमात्मा की ईश्वरीय सेवा में लगवा देते हैं। तो इससे डबल कमाई होती है। ऐसे एक नामी और एकानामी, एक नामी मतलब एक के नाम के द्वारा उनकी ही लिए, और एकानामी मतलब कि इकोनॉमी मतलब कि सस्ताई में हर चीज़ में आप पैसा बचाते हुए, संकल्पों को कम यूज़ करते हुए, कम शब्दों में अपनी बात को रखते हुए, ये सारी क्या चीज़ होगी इकोनॉमी। लेकिन हम ज़्यादातर इकोनॉमी को हम पैसे से जोड़ देते हैं। तो ये तीन बातें आ गई आपकी इकोनॉमी में। वाले अनासक्त बच्चे हैं जो सर्व खजाने खजाने बाबा के दिए हुए समय, शक्तियां और स्थूल धन को लौकिक से एकानामी कर अलौकिक कार्य में फ्राक दिल्ली से लगाते हैं। तो चाहे आपके खजाने मिले हों, ज्ञान के खजाने, गुण के खजाने, शक्तियाँ और समय जो हमारे पास में है अपना, और साथ ही स्थूल धन को लौकिक से इकोनॉमी कर अलौकिक मतलब कि वहाँ पर बचत कर बचाया हुआ खजाना जो है तन मन धन, हम जॉब में भी अपना मन लगाते हैं, वहाँ पर भी हम अपना समय लगाते हैं, वो तो है, लेकिन उसके बावजूद भी जो हम बचा लेते हैं समय, उसमें हम क्या करें, परमात्मा अलौकिक कार्य में उनको लगाएं। में फ्राक दिल्ली से लगाते हैं, यानी कि कंजूसी से लगाते हैं, फ्राक दिल्ली मतलब कि दिल खुला रख करके लगाते हैं। ऐसे युक्ति युक्त राज युक्त बच्चे ही महिमा योग्य हैं। तो ऐसे युक्ति युक्त जिनके पास में युक्तियां हैं वो अपना काम निकलवाते हैं फटाफट और परमात्मा की सेवा में भी बिजी और लौकिक को भी संभालते हुए आगे बढ़ते हैं।
ऐसे युक्तियुक्त और राज़युक्त बच्चे ही महिमा योग्य हैं। तो परमात्मा ने डेफिनेशन कर दी कि ऐसी विशाल बुद्धि आत्मा, इतनी वाइज आत्मा बनना हमें ज़रूरी है। करें कैसे, ये समझे कैसे, करना कैसे, इसके लिए आपके लिए बहुत सारे उदाहरण हैं। brahmakumaris सेंटर में बहुत भाई बहन हैं ऐसे जो कि ये कर रहे हैं, कर चुके हैं और करते आ रहे हैं, जिनसे कि आप सीख सकते हैं। omshanti इसके साथ।